मार्स मां जीवन को खोजी का लागी दसकों देखी बैज्यानी खरू लागी परिकाशन रब मार्स मां एक्स्प्लोर गर्नका लागी कईयों मिशन हरू गरिये को साब मार्स एक्स्प्लोरेशन प्रोग्राम को क्रम मां नासाले 2012 मां आफनो एक रोवर मार्स मां पठाये को थियो, जसको नाम क्यूरियस सिटी हो, जब रोवर क्यूरियस सिटी प्रिथिवी बाट संद 2011 को नोवेंबर 26 मां मार्स का लागी लॉंच भायो, तब इसले करीबे 5-66 मि मार्स को सतह मां अवतरण गरना सफल भायो, नासा ले एस मिशन लाई केबल त्यो 2 बर्ष का लागी मातरे तवय गरे को थियो, तरह एसको सफल तालाई मध्य नजर गरी अनिस्चित काल का लागी भढ़ायो, नासा का अनुसार जब सम्मा कीरियस सिटी को अवस्ता ठीक ठा गरने छाऊं, जसको बारे मां हमेले इस अगी चर्चा गरेगा थिये नू क्यूरियस सिटी ले आजसम मार्स बाट संयों तस्वीर प्रिथिवी मां पठाई सके गोछा, इस तस्वीर हर को माध्यम बाट मार्स को एक्स्प्लोर गर्ण मां निके सहस्दा मिल्यो, क्यूरियस सिटी को मार्स अबजर्भेशन 2012 देखी आजसम मां लगातार चली रहेगो क्यूरियस सिटी ले आजसम मार्स का जुन भाग हरु को तस्वीर लिएको छा, ती भाग हरुको नाम नासाले फरक फरक रहेको छा, पचिलो 8 वर्ष देखे टूर मा रहेको यूरोबर आजसम मा करिब 21 किलोमेटर यात्रा गरन सफल भायेको छा, सबई भन्दा पहले कियू कुरियो सिटीलाई जुन ठाउमा ल्यांड गडायेको थियो तेस ठाउंको नाम गेल क्रियेटर हो। सोही ठाउंको आसपास मां मांट सार्प नामक एक पहाड पनी छा जसको उचाई सत्रहजार फिट अगलो रहेको छा। यती बेला नासा का लागी सबैभंदा ठुलो चुनावती कसरी येस पहाड मां कियूरियो सिटीलाई चठाउन सकिन चापान ने थियो। किनाकि मार्स को अरको हिसालाई एक्स्प्लोर गर्नू पनी थियो। अब येस पहाड मा क्यूरियस सिटी लाई चढ़ाऊना बैज्यानिकारूले एक 3D म्याप तयार गरे सोही म्यापको सहयोग मा पहाड मा उकलने बाटो खजियो क्यूरियस सिटी का लागी पहाड मा चढ़ाई गरनू निकै चुनोती पुर्ण तथा खतरा पुर्ण बने थियो रपनी बैज्यानिकरू येवटा बाटो मार्फत क्यूरियस सिटी लाई माथी लाई जाना तयार भए येशरी नासाले तयार गरेको 3D म्यापको आधार मा क्यूरियस सिटी ले आफनो यात्रा तये गर्यो आफनो यात्रा को पहिलो चरण मा क्यूरियस सिटी ले माउंट सार्प को एक्स्प्लोर गर दै पहिलो तस्पिर लियो जुन एलो नाइफ वे को थियो जुन तस्पीर संद्वी हजार बार डिसेंबर सत्रमा लीएको थियो येस खाडी को आकार पांच मीटर गहेरो छा यो गेल क्रियेटर नजीके दोहेको छा येस तस्पीर को मदद मा बयानिक हरुलाई यो था भायो की प्राचिन समय मा येस ठाउमा प्रचूर मात्रा मा पाने भाय को थियो येलो नाइफ वेके नजीक पोईंट लेक को पनी तस्पीर लीना सफल भायो क्यूरियसिटी ये तस्पीर हरुमा केवल चट्टान मात्राई देख्यो आफनो यात्रालाई अगाडी बढ़ाउं दै क्यूरियसिटी पिहरंप हिल्स तर्फ गयो यहां रोकियेर क्यूरियसिटी ले किम्बरली फर्मेशन को तस्पीर लियो येस तस्पीर बाट त्यो कुरापत्ता लाग्यो की येस छित्रमा पनी प्राचिन समयमा निकैपानी थियो येस पछे क्यूरियसिटी, गार्डेन सिटी, माउंट सार्प तर्फ अगाडी बढ़ियो येहां रोकियेर क्यूरियसिटी ले धेरे तस्पीर हरू प्रिथिविमा पठायो इत तस्पीर हरुमा अत्यधिक मात्रामा मिनरल वेल्ज देखिन छा इत तस्पीर तथा डेटाको अधेहन का लागी क्यूरियसिटी ले एसलाइ बग्यानिक समक्ष पठायो गार्डेन सिटी को काम सके पस्साद क्यूरियस सिटी ले तपाय हाम्रो लागी एके निकै सुन्दर द्रिश्य पठायो उक्ता द्रिश्यमा क्यूरियस सिटी ले मार्स मा डुबी रहेको सुरिया को तस्वीर कोईद गरेको थियो प्रिथिवीमा अस्ताउद सुर्या को रंग अरेंज कलर को होंचा तरब मार्स मा भने आकास को रंग निलो बनना पुख्षा बैयानिक हरुका अनसार मार्स को बायु मंडल मा रहेका सुक्सम कण हरुका कारण सुर्या अस्ताउदा आकास को रंग निलो होना पुख्षा माउंट सार्प को नजिक लीएको इस तस्वीर मां केबल चटान हरु मात्रे देखिन छन। चटान हरु को बनावटलाई देखी सके पस्षादी यो थावायो की यो पूरे इलाका कुने बेला पोखरी थियो। चटान हरु माँ जुन आकार रहे को छ त्यो अध्यन गरदा यो थावायो की त्यो पानी को निरंतर बहाब का कारण बनेको हो। थेस पची क्यूरियस सिटी ले मरियस पास को तस्वीर पनी लियो। जू दुई मरियस रहक यूनिट जोडियेको छेत्र पनी हो। त्यस्पची क्यूरियसिटी ले ब्यागनोल्ड ड्यून को तस्विर लियो। यस ड्यून को निर्मान हावा को येवटे दिशामा लगातार बहाव का कारण भायको छियो। यसको लंबाई करिब 35 किलोमीटर रचोंडाई करिब 2 किलोमीटर जाती छा। ब्यागनोल्ड मार्समा खोजी एको पहिलो ड्यून नै हो। यस तै क्यूरियसिटी ले एक अरको ड्यून को पनी तस्विर लियो। जसलाई नामेब ड्यून नाम दीएको छा। यस ड्यून को उचाई लगभग 13 फिट छा। यहां ब्यागनोल्ड ड्यून बाट क्यूरियसि अब अगाडी को यात्रा तय गर्न थाले। मरी बेर्स बाट अगाडी बढ़न क्यूरियस सिटी लाई द्योटा खतरा पार गर्नो पने थियो। जसलाई इंट्रेंस अफ मरी ब्यूट्स नाम दिये को थियो। मरी ब्यूट्स लाई पार गरी सके पस्टाथ क्यूरियस सिटी ले एंट्रेंस अफ मरी ब्यूट्स को पनी तस्पीर लियो। क्यूरियस सिटी ले इस सबै तस्पीर हरू सन्दु हजार सोर अगस्ट सामा लियेको थियो। एसाई दिन क्यूरियसीटी को मार्समा चौथो एनिफार्सरी बनी थियो। मरी पियूर्स पसाथ क्यूरियस सिटी ले स्टिमसन फर्मेशन को तस्पीर बनी लियो। यो खन्द-खन्द परेको बलोटे डूंगाबाट निर्मित एक चटान हो। येसको निर्माण एक बलोटे आधिवाट भाय को मानें छा। माउंट सार्प को आधार को निर्माण पसाद सैंट डियून्स धरासाई भाय पसी स्टिम्सन फर्मेशन को निर्माण भाय को छियो। मरी ब्यूट्स लाई गुर्बाई गर्दै क्यूरियस सिटी ले तेस इलाका को अंतिम तस्विर लियो। जस लाई ब्यूट् M9A नाम दिये कोछा। उक्तदुरिस्य कहिद पसाद क्यूरियस सिटी अगाडी बढ़्यो। अगाडी बढ़्दै गर्दा क्यूरियस सिटी ले सानो पहाड को एक नया तस्विर बठायो। कालो रंको सुरफिट उचाईवाला तस्विर लिये पसी क्यूरियस सिटी ले हमिलाई अगनकुईत वीज को तस्विर बठायो। यहां लार्ज क्रिट्स रहे का सन यो ससाना रिंकल हर बाट बने को सा। यहां बाट अगाडी बढ़ेरा क्यूरियस सिटी ले वेरा रोगन वीज को तस्विर लियो। यू पनी एक चटान हो तरह येसको निर्मान कसरी भायो बने बारे केही था भायन किनेकी यो तस्विर निकैए टाढ़ा बाट लिये को छियू। जब क्यूरियस सिटी ले येसको नजीक गयर नया तस्विर लियो तव ये था भायो कि येस चटान को निर्मान विंड इरोजन अर्थात हावा को कटान का कारण भायको हो। येस चतानको उचायमा पूये पसी कुरियसिटी ले आजसम्मको सफर देखावना का लागी एक पानारोमेक तस्पिर लियो। येस तस्पिर मा गेल क्रेटर देखी बेरारोबिन रेंज समको छेत्र देखना सकीन छा। बेरा रोबिन देखी माउंट सार्प समको दूरी भने तीन माईल छा। सन्द दुहजार अठारा जुनमा मंगल ग्रह मा धुलोका कणले भरियेकू एक भयानक तुफान आयो। यस तुफान मा क्यूरियसिटी को साथी रोबर अपर्चुनिटी डेमेज होन पुयो। अपर्चुनिटी क्यूरियसिटी भन्ना निके टाढ़ा और को हिस्सा मां मार्स को एक्स्प्लोर गर देच्यो। अपर्चुनिटी ले नासालाय पठायकू अन्ती म्यासेज यो थ्यों कि माई बैटरी इस लो और इट्स गेटिंग धार्क। येस म्यासेज पस्साद अपर्चुनिटी संगा कहिले संपरका होना सकेना। त्येस पची संद 2019 फेबरो अरीमा अधिकारिक रूपमा अपर्चुनिटी हरायकू गोशना गरियो। आधि आये पस्साद कियूरियसिटी ले मार्स को आकास को तस्विर लियो। येस तस्विर मा आधिको असर देखना सकीन छा। केवल तीन दिन मा मार्स को आकास पूरै दोलो का कणले ढाकी सकेको थियो। कियूरियसिटी मार्स को जुन छेत्र मा थियो तिहां दोलो का कणको निकै कम असर परेको थियो। जसकारन कुरियस सिटी लाएकुने ही नोक्सान पूए नुदूलो को असर कम्भ़्य पस्द् это किरियस सिटी ले फेरी आफनु शफर सुरूगर्यो रॉचताए तर्फ बढ़्योदू क्यूरियस सिटी ले मार्स को मार्टो को पनी तस्विर लियो। येसको अध्यान बाट बयानी करूलाई त्यो थावायो कि येस इलाका को निर्माणमा आखेर पानी को कस्तो भूमिका थियो। मार्स को एक्स्प्प्लोर गर्दे क्यूरियसिटी ले आफनू पनी सेल्फे लियो। क्यूरियसिटी ले आफनू सेल्फी ग्लेन एटीव वन्ने ठाव मा लिये को थियो। यो सेल्फी क्यूरियसिटी को रोबोटिक हाथ को मदद मा लिये को थियो। तरफ फोटो लाई डिजिटल प्रोसेसिंगरी हात लाई तस्वीर बाटा हटाईयो जस्वाटा क्यूरियसिती को उत्क्रिष्ट द्रिष्य देखना सक्योज। अब क्यूरियसिती को आगामी यात्रा ग्लेन एठीब को थियो। यस ठाउमा गए र क्यूरियसिती ले किही तस्वीर लियो र मार्ज को सत्तहमा ड्रिलिंग गरी माटो को स्याम्पल लियो। क्ले बेरिंग यूनिट ले स्याम्पल को ज्याँच गर्यो यस बाटा था भयो कि यस स्थेत्रमा अंतको भंदा बड़ी मात्रामा माटो छो। रए यस्थ्यत्रमा प्राचेन कालमा पानी समेत भायको था भयो। क्यूरियस सिटी ले सन 2020 मार्ज मा एक नया हाई रेजुलेशन क्वालिटी को पिक्चर लियो। यो तस्वीर 24 नुबेमर देखी एक डिसेंबर को बिसमा लियेको थियो। क्यूरियस सिटी ले इस्थास्वीर लाई ग्लेन टोरीडन नामक ठाउमा लियेको हो। क्यूरियस सिटी अहिले यहीचित्रमा छुए। क्यूरियस सिटी को आफनु माउंट सार्व सम्मको सफर पुरा भई सकेगो छाई न। यात्रा को क्रम मा बिविन्न चुनावती को सामना गर्णू पनी अजय बाकी सब। दर्शक बिन्द अब हमिले प्रतिक्ष्या गर्णू पने छाकी कि किये कियुरियसिटी माउंट सार्प को उचाय मा पोगलाता। आगामी दिन मा एसले मार्स को भारेमा अजय की कसता रहश्यारू उजा गर गर्ने छता। बविश्य मा पत्ता लागने एसता रहश्यारू था पाऊना आओन होस एकपटक एस चैनल लाई सब्स्राइब गर्न्न होस। यदि पहिले सब्स्राइब गर्नों भायको सावने लाइक कमेंट रा सेयर गर्ना नव वर्नों हला और को दिन अजर रमाईलों विशेवस्तु लिए रा आउने नैसाँ तब सम्मकु लागी बिदा दिनों होस नमस्कार